इस क्वेश्चन के जितने भी पार्ट सॉल्व किए गए हैं उनका Time Stamp वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लगा हुआ है, तो जिस क्वेश्चन में आप लोगों को प्रॉब्लम है उस Time Stamp पे क्लिक करके वो क्वेश्चन देख लें।
अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप सो आप सब खैरियत से हैं। आज का जो हमारा टॉपिक होगा उसमें हमने exercise 3.4 का क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करना है। तो using theorem of componendo dividendo find the values of x plus two y over x minus two y plus x plus two z over x minus two z. ठीक है, इसकी हमने वैल्यू फाइंड आउट करनी है जिसमें हमारे पास गिवन क्या है, if x is equal to four y z over y plus z. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्या करना है, जो हमारे पास गिवन डाटा है वो ले लेते हैं। X is equal to four y z over y plus z. ठीक है, तो अब जो हमने वैल्यूज़ फाइंड आउट करनी है उसमें अगर देखें तो हमारे पास क्या बन रहा है, x plus two y and x plus two z. तो गिवन डाटे के अंदर जो है हमने क्या करना होगा, यहाँ पर x इज़ इक्वल टू, अब हम 4 को लिख सकते हैं 2 multiply by two y and z over y plus z. ठीक हो गया। तो फर्दर हम इसको लिखेंगे x इज़ इक्वल टू, एक के साथ 2 मिला देंगे तो वो टू वाई हो जाएगा और दूसरा 2 जो है z के साथ मिला देते हैं तो वो टू z बन जाएगा। ठीक है, ओवर y प्लस z। अब हमने क्या करना होगा, जाहिर सी बात है कि हमने बताया जा रहा है क्वेश्चन के अंदर कि componendo और dividendo theorem का यूज़ करना है। तो अब हम इसमें क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास टू वाई है इसको जो है लेफ़्ट साइड पर शिफ्ट कर देते हैं। तो जैसे ही लेफ़्ट साइड पर शिफ्ट करेंगे तो वो हमारे पास हो जाएगा x over two y that is equal to two z over y plus z हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब जो है हमने क्या करना है, इस पे componendo and dividendo theorem apply कर देना है। तो अब जब हम इस वाली इक्वेशन के ऊपर componendo dividendo theorem लगाएंगे तो उसमें मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था कि जो नीचे वाली वैल्यू होती है उसको एक दफ़ा ऊपर प्लस करना है। तो ये हमारे पास आ जाएगा x प्लस टू वाई और नीचे हमने क्या करना है x माइनस टू वाई। ठीक है, ये लेफ्ट साइड पर अप्लाई हो गया। इसी तरह जो है हमने राइट साइड पे भी सेम वे से लिखना होगा। तो ये जो है हमारे पास आ जाएगा two z plus y plus z हो जाएगा और इसी तरह जो है नीचे जब अप्लाई करेंगे तो वो हमारे पास हो जाएगा two z minus y plus z हो जाएगा। अब अगर देखें तो यहाँ पर जो है हमारे पास क्या है, माइनस गिवन है। जब हम ब्रैकेट के अंदर अप्लाई करेंगे तो वो हमारे पास प्लस वाला क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो वो स्टेप मैं इसी में ही कर देता हूँ यहाँ पे।
तो ये जो है हमारे पास फर्दर क्या आ जाएगा, माइनस वाई और प्लस वाला जो है हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो अब जो है हमारे पास देखें तो ये जो है हमारे पास वैल्यू आ गई है, किसकी वैल्यू आ गई है, x plus two y and x minus two y की, ये जो हमारे पास फर्स्ट में गिवन है। अब इसी तरह जो है हमने क्या करना है, ये जो हमारे पास इक्वेशन बनी थी यहाँ से जो है अब हम क्या शिफ्ट करेंगे, टू जी को लेफ़्ट साइड पर शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो फर्दर जो है ये हमारे पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे देख लेते हैं आप हम, x over two z that is equal to two y over y plus z हो जाएगा। अब जो है हमने क्या करना है, इसके ऊपर जो है componendo dividendo theorem अप्लाई कर देना है। तो componendo dividendo theorem में हमने क्या करना होता है जी, लेफ्ट साइड पे करेंगे x plus two z over x minus two z हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह जो है राइट साइड पे क्या आ जाएगा, two y plus y plus z over two y minus y minus क्या हो जाएगा, जी हो जाएगा। यहाँ पर ब्रैकेट नहीं अप्लाई की, डायरेक्ट जो है मैंने माइनस अंदर अप्लाई कर दिया तो वो हमारे पास इस तरह से आ जाएगा। अब जो है यहाँ पर हमारे पास दोनों वैल्यूज़ आ गई हैं, ठीक है। आपको नज़र आ रहा है कि एक हमारे पास x प्लस टू वाई वाली वैल्यू भी आ गई और x plus two z over x minus two z वाली वैल्यू भी आ गई है। अब हमने क्या करना है, जो हमारे पास क्वेश्चन गिवन है उसके अंदर अगर आप लोग देखें तो उसमें जो है ये दोनों वैल्यूज़ जो है हमारे पास क्या हो रही हैं, सम अप हो रही हैं। तो अब हमने क्या करना है, ये दोनों वैल्यूज़ को सम कर लेना है, ठीक हो गया। तो यहाँ पे लिखेंगे इसको जो है अब हम क्या करते हैं, बी का नाम दे देते हैं। तो जब दोनों को ऐड करेंगे तो जाहिर सी बात है कि उसमें जो है हमारे पास लेफ़्ट साइड भी ऐड होगी और राइट साइड भी दोनों एड्स होंगी, ठीक हो गया। तो यहाँ पर फर्दर हमारे पास आ जाएगा x plus two y over x minus two y plus x plus two z over x minus two z. Left side जो है हमने लेफ़्ट साइड में ऐड कर देनी है और राइट साइड जो है किस में ऐड होगी, राइट साइड में, ठीक हो गया। तो अब राइट साइड को ऐड करते हैं हम यहाँ पर two z plus y plus z over two z minus y minus z plus करेंगे और इसी तरह इक्वेशन बी की राइट साइड ले लेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा two y plus y plus z over two y minus y minus z आ जाएगा। तो अब जो है यहाँ पर हमने क्या करना है, ये वाली चीज़ें ऐड हो गई तो ये हमारे पास आ जाएगा three z plus y over z minus y plus three y plus z over y minus z आ जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब हमने इसमें क्या करना है, डिवीजन में देखें बोथ साइड, तो हमारे पास यहाँ पर गिवन है वाई z माइनस वाई और इधर गिवन है y माइनस z। तो अब हम इसमें क्या करते हैं, यहाँ अगर हम इसमें से माइनस वन कॉमन ले लें तो ये जो है हमारे पास क्या बन जाएगा, y माइनस z। तो फिर जो है हमारे पास डिवीजन में सेम हो जाएगा, तो हम उसको एलसीएम ले सकते हैं। मैं इसको यहाँ पर रफ वर्क में करके दिखा देता हूँ। ये हमारे पास गिवन है z माइनस वाई, तो जब इसमें से हम माइनस वन कॉमन लेंगे तो हमारे पास अंदर क्या हो जाएगा, y माइनस z। ठीक है, तो अब अगर इसको आप मल्टीप्लाई भी करवा के देख लें तो ये माइनस वन वाई से मल्टीप्लाई होगा तो वो माइनस वाई हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस जी हो जी हो जाएगा। ठीक है, तो वो फर्दर जो है हमारे पास वही बन जाएगा। ठीक है, तो ये जस्ट हमने इसके लिए किया है ताकि हम इसको एलसीएम ले सकें। तो यहाँ पे मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ इसको ज़रा सा माइनस, तो ये जो है हमारे पास क्या आ जाएगा, minus one into y minus z आ जाएगा। कलर चेंज करके लिख दिया ताकि आप लोगों को यहाँ से आसानी रहे। तो अब अगर यहाँ पर हम एलसीएम देखें तो एलसीएम हमारे पास क्या आ जाएगा, y माइनस z। फर्दर जो है जब ये डिवाइड होगा तो ये प्रोसीजर आप लोगों को पहले भी कई क्वेश्चंस में बता दिया है, तो ठीक है, ये आप लोग कर लीजिएगा। तो यहाँ से आ जाएगा minus one into three z plus y plus three y plus z. Further इसे जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा minus three z plus, sorry ये यहाँ पर जो है हमारे पास क्या आएगा, माइनस आएगा। क्यों माइनस आएगा, क्योंकि जब हम माइनस वन को अंदर मल्टीप्लाई करवाएंगे तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा, minus y plus three y plus z over y minus z. Further जो है अब देखें यहाँ पर हमारे पास क्या है, minus three z plus z that is equal to minus two z, और इसी तरह minus y plus three y हमारे पास आ जाएगा plus two y over y minus z. अब यहाँ से हम लोग जो है टू कॉमन ले सकते हैं, तो टू को हमने यहाँ से कॉमन ले लेना है। तो अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, अब देखिए ये माइनस जी है तो इसको माइनस जी को बाद में लिख देते हैं और प्लस वाई को हम पहले लिख देते हैं ताकि अरेंजमेंट हो जाए, ओवर वाई माइनस जी। ठीक है, अब वाई माइनस जी ये वाला और वाई माइनस जी ये वाला कैंसिल आउट हो जाएगा, तो जो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी x plus two y over x minus two y plus x plus two z over x minus two z that is equal to two. तो ये जो है हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी।
सेकंड पार्ट गिवन है जिसमें हमने find the value of m plus five n over m minus five n plus m plus 5p over m minus 5p if m is equal to 10 np over n plus p। तो अब जो है हमने इनकी वैल्यूज़ फाइंड आउट करनी है जिसमें हमारे पास गिवन डाटा क्या है 10 n p over n plus p। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको लिख लेते हैं, ठीक है। तो m that is equal to ten n p over n plus p। तो फर्दर जो है अब हम 10 को क्या लिख सकते हैं, 2 मल्टीप्लाई बाय 5, तो ये लिख लेंगे। तो m यहाँ से क्या आ जाएगा, 2 multiply by 5 n p over n plus p। अब अगर हम यहाँ पर देखें कि वैल्यू जो फाइंड आउट करनी है यहाँ पर क्या गिवन है, 5n गिवन है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल 5 को n के साथ मिला देते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, m is equal to five n multiply by two p over n plus p। तो इनको अगर हम मल्टीप्लाई करवाएंगे तो फाइव टू ज़ा ten n p as it is वही हमारे पास आ जाएगा, क्योंकि हमने इसमें componendo और dividendo theorem अप्लाई करना है, ठीक है। तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, ये वाला जो फाइव एन है इसको लेफ्ट साइड पर शिफ्ट करेंगे तो वो डिवीजन में चला जाएगा। तो फर्दर हमारे पास यहाँ से आ जाएगा m over five n that is equal to two p over n plus p। अब इस पे जो है हमने क्या करना है, componendo and dividendo theorem apply कर देना है। तो m plus five n over m minus five n, ठीक है, इस पे अप्लाई हो गया, that is equal to two p plus n plus p हो जाएगा। और फर्दर जब हम नीचे में करेंगे तो आ जाएगा two p minus n plus p। अब अगेन जो है हमने क्या करना है, ये वाला जो माइनस है अंदर अप्लाई करना है, तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस एन प्लस पी। तो वो मैं इसी स्टेप में लिख देता हूँ, ठीक है। तो प्लस वाला जो है हमारे पास यहाँ से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यहाँ से जो हमारे पास m plus five n over m minus five n की वैल्यू आ जाएगी, वो क्या आ जाएगी, two p plus p that is equal to three p plus n over two p minus p that is equal to p minus n, ठीक है। इसको हम इक्वेशन का नाम दे देते हैं। ये हमारे पास क्या है जी, इक्वेशन नंबर ए है। अब हमने क्या करना है, फर्दर इसी इक्वेशन से ये जो हमारे पास गिवन है इसको 1 का नाम दे देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन 1।
ठीक है, तो इक्वेशन वन से अब जो है हमें नेक्स्ट स्टेप में क्या चाहिए, फाइव पी चाहिए। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, फाइव को पी के साथ अटैच कर देंगे और टू को एन के साथ अटैच कर देंगे, तो वो जो है हमारे पास क्या बन जाएगा, फाइव पी बन जाएगा और दूसरा हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, टू एन आ जाएगा। M is equal to five p plus two n, sorry ये प्लस लिख दिया है, ये मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पे हमारे पास, ओवर एन प्लस पी। अब हमने क्या करना है, इस फाइव पी को शिफ्ट कर देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा m over five p that is equal to two n over n plus p आ जाएगा। अब हमने इस पर भी componendo dividendo theorem अप्लाई कर देना है, ठीक है, तो वो अप्लाई होगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा, m plus five p over m minus five p that is equal to two n plus n plus p over two n minus into n plus p. अब अगेन यहाँ पर इस ब्रैकेट में हमने क्या करना है, जब माइनस अप्लाई करना है तो वो प्लस वाला क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस कर दिया अब हमने। अब जो है यहाँ से जो वैल्यू आ जाएगी m plus five p over m minus five p that is equal to two n plus n three n plus p over two n minus n, तो ये हमारे पास आ जाएगा एन माइनस पी आ जाएगा। ये हमारे पास आ गई इक्वेशन नंबर बी। अब जो हमारे पास गिवन क्वेश्चन है उसमें हमने करना क्या है, इन दोनों को देखें तो ये हमारे पास क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, m plus five n over m minus five n plus m plus five p over m minus five p. तो इन दोनों इक्वेशंस को अब हमने क्या करना है, यहाँ पे ऐड कर देना है। तो यहाँ पे हम एक स्टेटमेंट लिख देते हैं, तो adding equation A and B, तो लेफ्ट साइड जो है हमने ऐड कर देनी है और इसी तरह राइट साइड भी हमने क्या करनी है, यहाँ पर ऐड कर देनी है। तो लेफ्ट साइड ये आ गई, तो राइट साइड में हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, three p plus n over p minus n plus three n plus p over n minus p. ये हमारे पास लेफ्ट साइड थी, यहाँ लिख दी हमने। इसी तरह ये इक्वेशन बी की लेफ्ट साइड थी, ये लिख दी और दोनों को हमने क्या किया, ऐड अप कर दिया। इसी तरह राइट साइड उठाएंगे, ये राइट साइड आ गई और इसी तरह इक्वेशन बी की राइट साइड उठाएंगे, राइट साइड लिख दी, ऐड कर रहे हैं तो ये हमारे पास ऐड का साइन आ गया। ठीक हो गया। अब जो है हमने यहाँ से क्या करना है, राइट हैंड साइड को सिंप्लीफाई कर लेना है। तो ये हमारे पास फर्दर क्या आ जाएगा, यहाँ से देखें तो ये n माइनस पी है और ये p माइनस एन है, तो किसी एक में से हम माइनस वन कॉमन ले लें तो वो हमारे पास जो है चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा p माइनस एन हो जाएगा और माइनस वन हम क्या करते हैं यहाँ से कॉमन ले लेते हैं ताकि हम उसका एलसीएम ले सकें। तो फर्दर यहाँ से जो है हम इसको लिख सकते हैं three p plus n over p minus n plus three n plus p over minus one common ले लेते हैं, तो यहाँ से आ जाएगा पी माइनस एन। अब हम इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम हमारे पास देखें क्या आ रहा है, पी माइनस एन आ रहा है, p minus n LCM, तो ये हो जाएगा थ्री पी प्लस एन, ये वाला माइनस ऊपर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा minus three n minus p हो जाएगा। फर्दर जो है three p minus p that is equal to two p plus n minus three n minus two n over p minus n, तो यहाँ से अब हम कॉमन ले लेते हैं, टू कॉमन आ जाएगा, p minus n over p minus n है, तो ये देखें हमारे पास डिवीजन में कैंसिल आउट हो रहा है, तो यहाँ से जो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। यही हमारे पास रिक्वायर्ड रिजल्ट है। अगर इस क्वेश्चन में किसी चीज़ की समझ नहीं आई तो आप लोग रिपीट करके देख लें। मेरी वीडियोस को अपने क्लासमेट्स के साथ लाजमी शेयर करें और अपने क्लास के अंदर लाजमी अनाउंस कर दिया करें कि हम लोग जो है फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब से मैथ के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो बाय नेम भी आप बता सकते हैं, अगर आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर hamza ash तो मेरे चैनल की सब वीडियोस जो है आप लोगों के सामने शो हो जाएंगी। थर्ड पार्ट गिवन है जिसमें हमने componendo and dividendo theorem use करना होगा। Find the value of x minus six a over x plus six a and minus x plus six b over x minus six b if, अब जो हमारे पास डाटा है वो क्या है, x is equal to twelve a b over a minus b, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे पास गिवन डाटा है हम वो लिख लेते हैं, x is equal to twelve a b over a minus b। तो अब जो है हमने यहाँ पर क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम फर्स्ट वाला यहाँ से देखें x माइनस सिक्स ए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने सिक्स ए बनाना है, ठीक है। तो आपको पता है कि आप लोग ट्वेल्व को लिख सकते हैं जी सिक्स मल्टीप्लाई बाय टू, तो यहाँ से आ जाएगा x is equal to six a multiply by two b। तो सिक्स जब टू से मल्टीप्लाई होगा तो एज इट इज़ ट्वेल्व आ जाएगा और ए बी आपस में क्या आ जाएंगे, मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, तो उसे हम लिख सकते हैं सिक्स twelve a b further, ठीक हो गया। तो इस चीज़ से परेशान नहीं होना कि यहाँ से सिक्स कहाँ से आ गया, टू कहाँ से हो गया। ये जस्ट हमने क्या किया है, ट्वेल्व को सिक्स मल्टीप्लाई बाई टू की फॉर्म में लिख के ए के साथ सिक्स लगा दिया और बी के साथ जो है हमने टू लगा दिया। जस्ट अभी तक यही काम हुआ है, ठीक है। ओवर ए माइनस बी हमने एज इट इज़ ले लेना है। अब अगर देखें तो अब हमें चाहिए componendo और dividendo theorem, ज़ाहिर है हमने अप्लाई करना है, तो उसके लिए सिक्स ए को लेफ्ट साइड पे जब तक शिफ्ट नहीं करेंगे तो उस वक्त तक हम उस पर componendo and dividendo theorem apply नहीं कर सकते। तो ये हमारे पास फर्दर क्या आ जाएगा, x over six a that is equal to two b over a minus b, ठीक है। अब इसमें हमने क्या करना है, componendo dividendo theorem apply करना है। तो componendo dividendo theorem apply करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा x plus six a over x minus six a that is equal to two b plus a minus b over two b minus into a minus b. तो ये वाला जब माइनस अंदर अप्लाई होगा तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ से प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने इसी स्टेप में करके दिखा दिया आप लोगों को। तो यहाँ से जो है अब हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो वैल्यू किसकी आ रही है, x plus six a over x minus six a. जबकि हमें क्या चाहिए, x माइनस सिक्स ए ऊपर चाहिए और x प्लस सिक्स ए जो है हमारे पास कहाँ चाहिए, वो नीचे चाहिए। तो इसके लिए अब हमने क्या करना होगा, यहाँ पर अगेन एक और theorem अप्लाई करना होगा, ठीक है। उस theorem का नाम क्या है हमारे पास, इन्वर्टेंडो theorem, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे बाय इन्वर्टेंडो theorem, ठीक है। तो अब इस theorem के बारे में मैं बता देता हूँ कि होता क्या है। इन्वर्टेंडो theorem में क्या होता है कि ये ऊपर वाली वैल्यू जो है नीचे आ जाती है और ये नीचे वाली वैल्यू जो है ऊपर चली जाती है, ठीक है। इसी तरह लेफ्ट साइड पे होगा और इसी तरह राइट साइड पे हमने क्या करना है, ये वाली वैल्यू जो है ऊपर नीचे कर देनी है। तो ये हमारे पास आ जाएगा x minus six ए और x plus six a that is equal to three b minus a over b plus a आ जाएगा। इसको हम इक्वेशन नंबर ए का नाम दे देते हैं, ठीक है। अब अगेन जो है हमने क्या करना होगा, यहाँ पर हमने फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है, X plus six b over x minus six b. अब हमने सिक्स को जो है अटैच कर देना है किसके साथ, बी के साथ, और टू को जो है अब हम अटैच कर देंगे यहाँ पे ए के साथ, ठीक है, इसी स्टेप के अंदर जो हमने किया हुआ है। या आप लोग डायरेक्टली जो है x is equal to twelve a b over a minus b भी उठा सकते हैं और वहाँ से जो है सिक्स के साथ बी को लिख दें और टू के साथ जो है ए को लिख दें, ठीक है, इसमें कोई इशू वाली बात नहीं होगी। तो यहाँ जो है अब हमारे पास अगेन x की जो वैल्यू है उसको ले लेते हैं। X हमारे पास है जी twelve a b over a minus b, ठीक है। तो फर्दर हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, x is equal to six b multiply by two a over a minus b. Six b को लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा x over six b that is equal to two a over a minus b. अब इस पर जो है हमने componendo and dividendo theorem apply करना है, वो स्टेटमेंट आप लोग यहाँ पे लिखेंगे लाजमी। तो उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट स्टेप आएगा वो क्या आ जाएगा, x plus six b over x minus six b that is equal to two a plus a minus b over two a minus a, और इस माइनस की वजह से ये जो माइनस होगा ये हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब फर्दर यहाँ से जो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी x plus six b over x minus six b that is equal to three a minus b over two a minus a, ये आ जाएगा ए और साथ में हमारे पास क्या आ जाएगा, प्लस बी आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास वैल्यूज़ आ गई हैं, ठीक हो गया। तो अब हमने इसमें क्या करना होगा कि इन दोनों को जो क्वेश्चन हमारे पास गिवन है उसमें स्टेटमेंट देख लेते हैं हमारे पास क्या थी। ये दोनों जो है अब देखें यहाँ पर हमारे पास क्या हो रहे हैं, माइनस हो रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, subtracting equation a and b दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो फर्दर जो है हमारे पास ये इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। तो अब जो है हम क्या करेंगे, इनका एलसीएम ले लेंगे, तो एलसीएम हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, ए प्लस बी, ठीक हो गया। तो ए प्लस बी यहाँ से एलसीएम आ गया। तो अब जो है हम यहाँ से लिखते हैं जी three b minus a minus three a, और ये जो है हमारे पास किसमें गिवन है, माइनस बी गिवन है, ठीक है। तो ये माइनस माइनस हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस बी, ठीक है। तो three b plus b that is equal to four b minus four a over a plus b.
Find the value of x minus three y over x plus three y minus x plus three z over x minus three z if x is equal to three y z over y minus z। अब हमने componendo dividendo theorem को यूज़ करके इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ से जो गिवन डाटा है वो ले लेते हैं। X is equal to three y z over y minus z, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पर देखें हमारे पास क्या है, x माइनस थ्री वाई। तो first of all three y के साथ ले लेते हैं, इस थ्री वाई को लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा x over three y that is equal to, इधर जो वैल्यूज़ रह गई हैं z over y minus z। इस पे जो है अब हमने componendo dividendo theorem अप्लाई कर देना है। तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी x plus three y over x minus three y that is equal to z plus y minus z over z minus y plus z हो जाएगा। ये जब माइनस अप्लाई करेंगे तो ये वाला माइनस जो है हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो अब हमारे पास अगर देखें हमारे पास ऊपर जो वैल्यू गिवन है इसके अंदर ये है x minus three y, but जो हमारे पास यहाँ पे आ रही है वो आ रही है x प्लस थ्री वाई। तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इन्वर्टेंडो theorem अप्लाई करेंगे, ठीक है, बाय यूजिंग। तो ये इन्वर्टेंडो theorem में होता क्या है कि ऊपर वाली जो वैल्यू है वो नीचे चली जाती है और नीचे वाली वैल्यू जो है वो हमारे पास क्या होती है, ऊपर चली जाती है। ये लेफ्ट साइड पर भी ऐसे ही हो जाएगा, x minus three y over x plus three y that is equal to, इसी तरह राइट साइड पे भी अब हम अप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा z plus z two z minus y over, अब ये जो है हमारे पास z z से कैंसिल आउट हो रहा था तो हमारे पास यहाँ से जस्ट नीचे क्या आ जाएगा, y आ जाएगा, ठीक है। इसको अब हम इक्वेशन नंबर ए का नाम दे देते हैं। अब इसी तरह नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है, x plus three z over x minus three z बनाना है। तो उसके लिए जो हमारे पास गिवन डाटा है, ठीक है, उसको लेकर चलते हैं। X is equal to three y z over y minus z। तो यहाँ से जो है अब इसका हम कम्बिनेशन बना देते हैं थ्री का z के साथ और y जो है अब हम यहाँ पे अलोन अकेला कर देते हैं। तो इसको डिवाइड करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा x over three z that is equal to y over y minus z।
अब हमने इस पे क्या करना है, componendo dividendo theorem अप्लाई कर देना है। तो ये फर्दर हमारे पास क्या आ जाएगा, x plus three z over x minus three z that is equal to y plus y minus z over y minus y, minus minus क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये हमारे पास क्या आ जाएगा, z आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमने नीचे माइनस करना था तो ये माइनस z जो है हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस z हो जाएगा। अब अगर देखें तो यहाँ पे ये वाला y y के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, तो जो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी x plus three z over x minus three z that is equal to two y minus z over z। इसको हम इक्वेशन नंबर बी का नाम दे देते हैं। फाइंड क्या करना है जी, x minus three y और x plus three y, means हमारे पास जो ये वाली वैल्यू है, ठीक है, इसको माइनस किस में करना है, minus x plus three z over x minus three z. ठीक है, तो ये वाली वैल्यूज जो है अब हमने क्या करनी है, यहाँ से माइनस करनी है। ये मैं आपको यहाँ पे मेंशन भी कर देता हूँ वैल्यू, ये वाली वैल्यू, ठीक है, ये दोनों वैल्यूज़ अब हमने क्या करनी है, माइनस करनी है। तो यहाँ पे लिखते हैं जी subtracting equation A and B. तो जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो लेफ़्ट साइड लेफ़्ट साइड में से सब्ट्रैक्ट होगी और राइट साइड जो है हमारे पास राइट साइड से सब्ट्रैक्ट होगी। ठीक हो गया। तो ये जो है अब हमने क्या किया, यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद अगर हम अब यहाँ पर देखें तो हमारे पास जो है एलसीएम आ रहा है। एलसीएम क्या आ रहा है, वाई जी, तो वो एलसीएम ले लेते हैं यहाँ से। ठीक है, तो अंदर जो है हमारे पास यहाँ से क्या बन जाएगा, z into two z minus y minus y into two y minus z। अब ये जो है अब हमने इसके अंदर मल्टीप्लाई करवा लेना है। तो फर्दर जो हमारे पास यहाँ से आ जाएगा two z square minus y z minus two y square minus minus plus y z over y z. अब यहाँ से plus y z minus y z से कैंसिल आउट हो जाएगा। फर्दर जो है यहाँ से हमारे पास आ जाएगा two z square minus two y square over y z.
तो यहाँ पे जो है कॉमन भी आ रहा है तो हम कॉमन भी ले लेते हैं, टू कॉमन आ रहा है, z square minus y square over y z, यही हमारे पास रिक्वायर्ड आंसर होगा।
इसके बाद जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू का सिक्स्थ फिफ्थ पार्ट है वो भी सेम वे से होगा जो हमने प्रीवियसली टू पार्ट्स किए हैं, उसी से मिलता जुलता है। आप लोगों ने वो ट्राई करना है, अगर ना हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे बता दीजिएगा, मैं उसकी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो प्रैक्टिस कीजिए आप इस क्वेश्चन को लेकर, बाकी क्वेश्चन आप लोग करेंगे तो इस क्वेश्चन की आप लोग प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि ये नहीं सोल्यूशन मिल रहा आपको फ़िलहाल। तो अगर आप लोग कहेंगे तो मैं आप लोगों को इसका भी सोल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट पार्ट है क्वेश्चन नंबर टू का, उसमें जो है जस्ट हमने इनको सॉल्व करना है, ठीक है, using componendo and dividendo theorem. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो इस पे जब हम componendo और dividendo theorem अप्लाई करेंगे तो वो हमारे पास आ जाएगा। लेफ्ट साइड पे कर लेते हैं पहले, हमारे पास ये है x minus two whole square minus x minus four whole square, नीचे वाली वैल्यू ऊपर एक दफ़ा हमने ऐड करनी है तो ये हमारे पास आ जाएगा x minus two whole square plus x minus four whole square divided by, अब एक दफ़ा हमने ऊपर वाली वैल्यू एज इट इज़ लिख लेनी है पहले, तो वो हमारे पास आ जाएगी x minus two whole square minus x minus four whole square, minus लगा के अब जब हम नीचे वाली पे अप्लाई करेंगे, ठीक है, तो इस माइनस की वजह से ये जो पॉजिटिव साइन है ये हमारे पास क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो मैं डायरेक्ट इसी स्टेप में कर रहा हूँ, ज़रा गौर से देखिएगा। X minus two whole square minus x minus four whole square, that is equal to twelve plus thirteen over twelve minus thirteen. अब जो है हमने यहाँ से क्या करना है, जो हमारे पास वैल्यूज़ कट हो रही हैं उनको कट कर लेते हैं, जैसा कि minus x minus four whole square ये वाली वैल्यू और plus x minus four whole square ये वाली वैल्यू कैंसिल आउट हो जाएगी।
और इसी तरह नीचे जो है हमारे पास वैल्यू कैंसिल होगी x माइनस टू माइनस में और ये वाली प्लस में, ये हमारे पास क्या होंगी, कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो यहाँ से आ जाएगा two into x minus two whole square over minus two into x minus four whole square that is equal to twenty five over minus one. ये वाला टू इस टू से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, और ये जो माइनस है वो इस माइनस से कट हो जाएगा, ठीक हो गया। तो अब फर्दर जो है हमारे पास क्या आ गई है, x minus two whole square over x minus four whole square that is equal to twenty five. तो अब हमने Law of Exponents पढ़ा है, जिसका लिंक मैं आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूंगा, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा। उसमें हमारे पास क्या होता है कि जब हम लोग a square over b square लिखते हैं तो ये पावर जो है हम a over b whole square इस तरह से भी अप्लाई कर सकते हैं। मज़ीद आप लोग वो वीडियो देखेंगे तो उसमें ज़्यादा जो है क्लियर वे से समझाया गया है। तो फर्दर ये हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, x minus two over x minus four whole square that is equal to twenty five. अब स्क्वायर ख़त्म करने के लिए हमें पता है कि हमने बोथ साइड जो है स्क्वायर रूट अप्लाई करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा taking square root on both side, तो x minus two over x minus four whole square square root that is equal to twenty five square root. अब ट्वेंटी फाइव को हम लोग लिख सकते हैं फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव, ठीक है। तो अब फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव में बेसिस सेम है, पावर्स ऐड होंगी तो ये हमारे पास हो जाएगा फाइव स्क्वायर। तो मैं इसी स्टेप में लिख देता हूँ ट्वेंटी फाइव को फाइव स्क्वायर कर देते हैं और इसके साथ जो ये टू लिखा हुआ है इसको हम हटा देते हैं। तो अब अगर देखें तो स्क्वायर हमेशा स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट होता है, तो ये स्क्वायर इस स्क्वायर रूट से, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी x minus two over x minus four that is equal to plus minus five. तो इसमें जो है हमारे पास दो केसेस बन जाएंगे, एक केस जो है प्लस के साथ बन जाएगा और सेकंड केस जो है हमारे पास क्या होगा, माइनस के साथ बन जाएगा। तो फर्स्ट केस है हमारे पास x minus two over x minus four that is equal to five और सेकंड केस है x minus two over x minus four that is equal to minus five. Cross multiply करवा लेते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा x minus two that is equal to five into x minus four. Further x minus two is equal to five x minus twenty. X को जब हम यहाँ से राइट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो वो माइनस एक्स हो जाएगा।
तो फर्दर ये हमारे पास आ जाएगा 18 that is equal to four x, तो ये हो जाएगा 18 over four that is equal to x, ठीक है। तो इसको 2 पे कट कर लेते हैं, टू नाइन ज़ार एटीन एंड टू टू ज़ा फोर, तो ये हमारे पास हो जाएगा nine over two that is equal to x. इसी तरह अब हमने यहाँ पे क्या किया, राइट साइड को सॉल्व कर लिया। राइट साइड में भी हमने क्रॉस मल्टीप्लाई करवा लेना है। क्वेश्चन नंबर 2 का सेवन्थ पार्ट है जिसमें हमने componendo dividendo theorem को यूज़ करना होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पर स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो लेफ्ट साइड पे अप्लाई करते हैं, ये हमारे पास आ जाएगा x square plus two square root plus x square minus two square root. तो componendo dividendo theorem में एक दफ़ा नीचे वाली वैल्यू ऊपर ऐड करते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा x square plus two minus x square minus two square root over, अब एक दफ़ा नीचे वाली ही वैल्यू हमने माइनस करनी होगी ऊपर वाली वैल्यू में से, तो ये हमारे पास आ जाएगा x square plus two plus x square minus two minus x square plus two minus x square minus two. अब ये अगर यहाँ पर हम ब्रैकेट लगाएं तो इस माइनस की वजह से अंदर वाला जो ये माइनस है ये हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो वो मैंने इसी स्टेप में ही आप लोगों को शो कर दिया कि हमारे पास प्लस कैसे हुआ। अब अगर राइट साइड पे देखें तो राइट साइड पे जो है हमारे पास गिवन है 2, ठीक है, और नीचे हमारे पास गिवन है जस्ट 1, क्योंकि जिसके डिवीजन में नील कुछ भी तो हम उसमें 1 ले सकते हैं। तो इस पे जब अप्लाई करेंगे componendo dividendo तो वो हमारे पास आ जाएगा टू प्लस वन और ये हमारे पास हो जाएगा टू माइनस वन। एक दफ़ा ऊपर प्लस हमने कर दिया 1 और नीचे ही हमने माइनस वन कर दिया। अब इसमें से जो हमारे पास कैंसिल आउट हो रहे हैं, एक ये वाली वैल्यू कैंसिल आउट हो रही है और यहाँ से जो है हमारे पास ये वाली वैल्यू कैंसिल आउट हो रही है। अब अगर यहाँ से देखें तो हमारे पास जो वैल्यू बच गई है two into x square plus two square root over two into x square minus two square root that is equal to three over one. ये टू टू से कैंसिल आउट हो जाएगा। अब जो है यहाँ पर हमारे पास लेफ्ट साइड पे स्क्वायर रूट गिवन है, इसको कैंसिल करने के लिए बोथ साइड हमने क्या करना है, स्क्वायर अप्लाई कर देना है।
तो फर्दर हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो है x square plus two over x square minus two. Square root हमने क्या करना है, Law of Exponents को यूज़ करके दोनों पे अप्लाई कर देना है एक ही उसमें, दैट इज़ इक्वल टू थ्री। क्योंकि हम बोथ साइड स्क्वायर ले रहे हैं तो यहाँ पे अब हमने स्क्वायर भी अप्लाई करना होगा। तो ये स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट हो जाएगा। जो हमारे पास फर्दर वैल्यू आ जाएगी वो है x square plus two over x square minus two. तो राइट साइड पे जो है थ्री थ्री हमारे पास क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। तो अब जो है हमने इसको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करवा लेना है। तो ये हमारे पास आ जाएगा जी x square plus two that is equal to nine into x square minus two. Further जो है यहाँ से हमारे पास आ जाएगा nine x square minus nine two ज़ार एटीन और लेफ्ट साइड पे है जी एक्स स्क्वायर प्लस टू। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर अक्सर जो है बच्चे आकर परेशान हो जाते हैं कि अब कौन सी साइड जो है हमने शिफ्ट करनी है। तो आप लोगों ने क्या करना है, जो हमारे पास बड़ी साइड होगी एक्स स्क्वायर की वो हमने यूज़ करनी है फर्स्ट ऑफ ऑल। तो नाइन एक्स स्क्वायर क्योंकि बड़ी साइड है तो यहाँ पे पहले nine x square as it is लिख लेंगे और जो हमारे पास जस्ट ये एक्स स्क्वायर गिवन है प्लस के साथ इसको राइट साइड पे पहले इक्वल का साइन लगा के शिफ्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारे पास हो जाएगा जी माइनस एक्स स्क्वायर। अब जो है हमने क्या करना है कि plus two as it is यहाँ पे लिखा रहने देते हैं, माइनस एटीन जो है लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस एटीन हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपने इक्वल का साइन लगा के साइड चेक कर लेनी है कौन सी साइड पे कौन सा नंबर जो है शिफ्ट हो रहा है। जो इजीली शिफ्ट हो जाए आपने जस्ट साइन चेंज करके शिफ्ट कर देना है। ठीक हो गया, क्लियर है। तो two plus eighteen that is equal to twenty that is equal to eight x square. अब हमने क्या करना है, इस एट को लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करना है तो ये हो जाएगा twenty over eight is equal to x square. Four का टेबल पढ़ लेते हैं जी, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी एंड फोर टू ज़ार एट। तो यहाँ से जो हमारे पास वैल्यू आएगी further five over two that is equal to x square. अब हमें पता है कि स्क्वायर ख़त्म करने के लिए बोथ साइड हमने स्क्वायर रूट अप्लाई करना होता है, तो यहाँ पे जो है अब हम स्क्वायर रूट अप्लाई कर देते हैं। X square square root that is equal to five over two square root, square square root से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जो हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, प्लस माइनस फाइव ओवर टू। ठीक है, तो सोल्यूशन सेट भी हमारे पास क्या होगा, plus minus five over two square root. तो होप सो आप सब लोगों को इस क्वेश्चन की समझ आई होगी। अगर कोई बात नहीं समझ आई तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आप लोगों को उस क्वेश्चन का आंसर दे दिया जाएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने क्लासमेट्स के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा।
एट्थ पार्ट का हम सोल्यूशन कर लेते हैं जिसमें हमने componendo एंड dividendo theorem का यूज़ करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो ऊपर जो हमारे पास क्वेश्चन गिवन है ये हमने componendo dividendo theorem इसी पर अप्लाई करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास ऊपर वाली वैल्यू भी लिख लेते हैं, x square plus eight p square minus x square minus p square square root. नीचे वाली वैल्यू एक दफ़ा ऊपर हमने प्लस करनी है, x square plus eight p square plus x square minus p square, इन पे स्क्वायर रूट अप्लाई कर देना है। ओवर ये आ जाएगा जी x square plus eight p square minus x square minus p square. ऊपर वाली वैल्यू एक दफ़ा डिवीजन में एज इट इज़ लिख देनी है और माइनस लगा के, ठीक है, अब नीचे वाली वैल्यू ही हमने माइनस करनी होगी, ठीक है। तो जब वो हम माइनस करेंगे तो ये वाला साइन जो है हमारे पास क्या हो जाएगा, उस माइनस की वजह से माइनस हो जाएगा, ठीक है, माइनस प्लस माइनस। तो x square plus eight p square square root minus x square minus p square square root that is equal to one plus three over one minus three. अब इसमें जो हमारे पास वैल्यूज़ कैंसिल आउट हो रही हैं वो कैंसिल कर लेते हैं हम लोग। तो रिमेनिंग जो हमारे पास यहाँ से वैल्यूज़ आ जाएंगी वो हैं x square plus eight p square, ठीक है, ये टू के साथ आ जाएगा क्योंकि ये plus one and plus one two हो जाएगा, over minus two into x square minus p square that is equal to four over minus two, two one times two two times, और ये वाला माइनस इस माइनस के साथ कैंसिल आउट और ये टू इस टू के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जो हमारे पास यहाँ से रिमेनिंग वैल्यूज आ जाएंगी x square plus eight p square over x square minus p square, ऊपर भी स्क्वायर रूट है, नीचे वाली वैल्यू भी स्क्वायर रूट में गिवन है, तो इसके ऊपर हमने Law of Exponents अप्लाई करेंगे तो वो हमारे पास स्क्वायर रूट होल वैल्यू पर आ जाएगा, दैट इज़ इक्वल टू टू। अब हमने इसमें क्या करना है, जाहिर सी बात है स्क्वायर रूट गिवन है तो स्क्वायर रूट को ख़त्म करने के लिए हमने बोथ साइड क्या अप्लाई कर देना है, स्क्वायर अप्लाई कर देना है। तो फर्दर हमारे पास ये आ जाएगा जी x square plus eight p square x square minus p square square root square that is equal to two square. अब ये स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो x square plus eight p square और x square minus p square that is equal to four. अब हमने इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई करवा लेना है, तो ये हमारे पास आ जाएगा जी x square plus eight p square that is equal to four into x square minus p square. Further यहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाएगी x square plus eight p square is equal to four x square minus four p square. अब इसमें जो है हमने क्या करना होगा, फोर एक्स स्क्वायर, ये वाला एक्स स्क्वायर राइट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब एट पी को लेफ्ट साइड पे ही रहने देते हैं, वो प्लस में गिवन है, वो एट पी स्क्वायर, ये वाला माइनस फोर पी स्क्वायर इधर जब आएगा तो वो क्या हो जाएगा, प्लस फोर पी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत ईजी वे से बता दिया कि आपने क्या करना है कि इक्वल का साइन लगाकर उसको शिफ्ट कर लेना है, तो उससे इजी वे से आप लोग शिफ्ट कर सकते हो। अब यहाँ से eight p square four p square ही हो जाएगा जी twelve p square that is equal to four x square minus x square that is equal to three x square हो जाएगा। अब थ्री जो है लेफ्ट साइड पे शिफ्ट कर देते हैं, ये हमारे पास हो जाएगा जी twelve p square over three that is equal to x square, three one times three four times, तो फर्दर यहाँ से आ जाएगा जी four p square is equal to x square. अब जाहिर सी बात है हमने x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो x पे स्क्वायर गिवन है, तो स्क्वायर ख़त्म करने के लिए अब हमने क्या करना है, both side square root apply कर देना है। तो ये स्टेटमेंट आप लोग लिख लेंगे, फिर स्क्वायर रूट अप्लाई कर देंगे। तो ये एक्स स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट और ये वाला स्क्वायर इस स्क्वायर रूट से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। और फोर को हम लोग लिख सकते हैं जी टू स्क्वायर, ठीक है। तो वो जो है हमारे पास फर्दर यहाँ से जब लिखेंगे फोर को तो वो हमारे पास क्या बन जाएगा यहाँ से टू स्क्वायर। तो वो भी मैं इसी स्टेप में ही लिख रहा हूँ यहाँ पे टू स्क्वायर। तो इसके जब हम स्क्वायर अप्लाई करेंगे, ठीक है, स्क्वायर रूट के साथ, तो वो भी इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से जो फाइनली हमारे पास x की वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, प्लस माइनस टू पी। तो जो हमारे पास सोल्यूशन सेट होगा वो भी हमारे पास क्या होगा, two plus minus two p, यही हमारे पास आंसर होगा।
Exercise 3.4 question number 2 का लास्ट पार्ट है एंड होप सो आप सब लोगों को अब तक componendo एंड dividendo theorem की भी समझ आ गई होगी। अगर कोई भी क्वेश्चन रह गया है या किसी भी क्वेश्चन की समझ नहीं आई तो आप लोग दोबारा से वीडियो को देखें, ठीक है, ताकि आप लोगों का वो कंसेप्ट जो है क्लियर हो सके।
और ये लास्ट पार्ट है जिसमें हमने again componendo and dividendo theorem apply करना है। तो अगर अभी भी किसी चीज़ की समझ नहीं लगी तो आप होप सो इस क्वेश्चन को बड़े गौर से देखेंगे ताकि आप लोगों का कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए और इस क्वेश्चन का भी सोल्यूशन आप लोगों को आ जाए। ठीक है, तो अब जो है हमने क्या करना है, अगेन इसके ऊपर जो है componendo and dividendo theorem apply करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे पास गिवन डाटा है वो लिखना होता है, तो हम लोग वो लिख लेते हैं। X plus five cube minus x minus three cube over x plus five cube plus x minus three cube that is equal to thirteen over four. तो अब हम यहाँ पर स्टेटमेंट लिख लेते हैं। अब हम अप्लाई कर देते हैं इस पे componendo and dividendo theorem. तो first of all x plus five whole cube minus x minus three whole cube plus, ठीक है, प्लस साइन लगा के नीचे वाली जो कंप्लीट वैल्यू है उसको हमने पहले ऊपर ऐड कर देना है। तो ये हमारे पास आ जाएगा x plus five whole cube plus x minus three whole cube over, अब अगेन हमने डिवाइड में क्या करना है, ऊपर वाली वैल्यू जो हमारे पास है उसको एज इट इज़ लिखना है, x plus five whole cube minus x minus three whole cube, और माइनस साइन लगा के नीचे वाली वैल्यू अब लिखनी है minus x plus five whole cube. अब ये जो प्लस साइन है इस माइनस की वजह से जो है माइनस हो जाएगा, ठीक है। ब्रैकेट मैं यहाँ पे नहीं लगा रहा क्योंकि वो नेक्स्ट स्टेप में चला जाएगा, तो मैं आपको इसी स्टेप में बता रहा हूँ। जब ब्रैकेट्स हम यहाँ पर जो लगाएंगे वो जब ख़त्म करेंगे तो ये वाला पॉजिटिव साइन वो हमारे पास क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो वो हमारे पास आ जाएगा x minus three whole cube that is equal to, अब यहाँ पे भी थर्टीन प्लस फोर्टीन, एक दफ़ा नीचे वाली वैल्यू ऊपर प्लस कर देनी है और ऊपर वाली वैल्यू नीचे एज इट इज़ लिखने के बाद नीचे वाली वैल्यू हमने क्या करनी है, माइनस कर देनी है, ठीक है, क्लियर है। तो अब यहाँ से जो वैल्यूज़ कैंसिल आउट हो रही हैं, जैसा कि ये प्लस के साथ और ये माइनस वाली और नीचे ये वाली माइनस वाली और ये वाली प्लस वाली आपस में क्या होंगी, कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो यहाँ से जो हमारे पास रिमेनिंग वैल्यूज़ हैं वो हैं जी x plus five whole cube plus x plus five whole cube. तो ये हो जाएगा two into x plus five whole cube over minus two into x minus three whole cube that is equal to thirteen plus fourteen that is equal to twenty seven over minus one. तो अब जाहिर सी बात है ये वाला जब माइनस राइट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो वो ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस माइनस के साथ कैंसिल आउट और ये वाला टू इस टू के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से जो हमारे पास रिमेनिंग वैल्यूज़ रह जाएंगी x plus five over x minus three. अब ऊपर भी पावर थ्री है होल की और नीचे भी होल पावर थ्री है, तो ये हमने क्या करना है, Law of Exponents को यूज़ करते हुए इस कंप्लीट पे पावर थ्री अप्लाई कर देनी है, that is equal to twenty seven. अब फर्दर जो है यहाँ से हमने क्या करना है, ट्वेंटी सेवन को ले लेते हैं। ट्वेंटी सेवन को हम लोग लिख सकते हैं जी थ्री पावर थ्री और ये जो है लेफ्ट साइड वाली वैल्यू एज इट इज़ ले लेते हैं, x plus five over x minus three whole cube. अब जो है हमने इस क्यूब को ख़त्म करना है, तो इस क्यूब को ख़त्म करने के लिए क्या करेंगे, both side cube root apply कर देंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगा taking cube root on both side, ठीक है। तो ये आ जाएगा जी x plus five over x minus three whole cube, और जब क्यूब रूट लेंगे तो वो इस तरह से आ जाएगा, that is equal to three whole power three और यहाँ पे आ जाएगा ये क्यूब रूट। तो क्यूब रूट जो है क्यूब से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से जो हमारे पास वैल्यू आएगी फर्दर वो क्या आ जाएगी, x plus five over x minus three that is equal to three. तो अब हमारे पास यहाँ से जो है क्या आ जाएगा, अगेन क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेना है। अच्छा, मैं आपको यहाँ पे बताता चलूँ कि अगर आप लोग इसको इस वे से भी सॉल्व करना चाहें तो कर सकते हैं। क्यूब रूट अप्लाई करने के बाद ये स्टेप लिखेंगे, ये स्टेप लिखने के बाद इसको आप मज़ीद इस तरह से लिख सकते हैं, x plus five over x minus three whole power three multiply by one by three that is equal to three whole power three multiply by one by three. ये स्टेप भी आप लोग करना चाहें तो इसके बाद एक स्टेप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थ्री थ्री से कैंसिल आउट, इसी तरह ये वाला थ्री इस थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो उसके बाद जो है हमारे पास ये वाला स्टेप आ जाएगा, ठीक है। दोनों से आप लोग कर सकते हैं, आपकी चॉइस है। अब हमने इस पर क्रॉस मल्टीप्लाई करवाना है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई में आ जाएगा जी x plus five that is equal to three into x minus three.
X plus five is equal to three x minus three three ज़ा नाइन, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर देखें तो फर्दर यहाँ से आ जाएगा जी थ्री एक्स, ये वाला एक्स राइट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा, और ये माइनस नाइन जब लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो ये प्लस नाइन और ये प्लस फाइव हमने एज इट इज़ लिख देना है। तो यहाँ से अब हमने माइनस कर लेना है, तो ये जब माइनस करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा टू एक्स और nine plus five that is equal to fourteen. अब टू को लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा fourteen over two that is equal to x, two one times two seven times. तो यहाँ से जो हमारे पास फाइनली एक्स की वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, सेवन आ जाएगी, ठीक है। तो हमारे पास जो सोल्यूशन सेट होगा वो क्या है हमारे पास seven, which is the required result. Hope so आप सब लोगों को क्वेश्चंस की समझ आई होगी। अगर कोई क्वेश्चन रह गया है या कोई कंसेप्ट नहीं क्लियर हुआ तो आप लोग वहां से उसे रिपीट करके देखें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।